हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो I hope कि आप सब अच्छे होंगे और आज फिर मैं useful tips के साथ आप लोगों के बीच हाजिर हूं। तो चलिए देरी ना कर देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का मेरा पहला वीडियो है, देखिए बच्चे का बुक को लेकर। बच्चे छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, तो क्या करते हैं ना, बुक को पढ़ते हैं कम और फाड़ते हैं ज़्यादा, और फाड़ कर अलग अलग कर देते हैं और फाड़ देते हैं और बोलेंगे कि मम्मी हमें साट दीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसे इस बुक को साटने के लिए हमें चाहिए फेवी फेविकॉल या गोंद। इसके तो फेविकॉल या गोंद तो फ्री में नहीं मिलता है दोस्तों, इसके लिए हमें चाहिए पैसा, काफ़ी खर्चा, मतलब कि बचत का बाज़ार ये नहीं है, खर्चा वाला बाज़ार है। तो हम अपने घर के ट्रिक से, घर के नुस्खे से हम अपने बच्चे को कॉपी कॉपी या बुक हो कुछ भी हो, हम साट देंगे ताकि हमारा भी प्रॉफिट हो, हमारा भी बचत हो, ढेरों सारा हम बचत करें और ढेरों सारा बचत कर पाएँ और आप लोग भी महिलाएं करें। तो यहाँ पे ले लिए हम चावल। जो दोस्तों हम लोग जो डेली भात बनाते हैं, हम लोग तो हिंदी में बात करेंगे कि हम जब डेली भात बनाते हैं, चावल बनाते हैं, तो वो तो हम लोग डेली बनाते ही हैं खाने के लिए। तो इस भात से आप लोगों को हम बहुत ही परफेक्ट और बढ़िया से इस बुक को साट कर दिखाएंगे और इतना बढ़िया से सट जाएगा ना कि अब आप लोग सोच नहीं सकते हैं कि इतना बढ़िया से, जैसा कि फेवी को कोल या गोंद जैसा ये हमारा जो है ना सट गया। तो यहाँ पे भात चावल के दाने को लेकर और देखिए पन्ना में ना हम इस तरीके से रगड़ कर और इसे हम साट दे रहे हैं ताकि मेरा इससे क्या होगा ना कि मेरा बचत होगा, मेरा ही बचत होगा। तो आप लोगों भी ढेर सारा हाउस वाइफ हैं जो ढेर सारा बचत कीजिए। तो दोस्तों इस तरीके से हम बच्चे का अपना जो हमारे कॉपी किताब फाड़ देते हैं ना, तो हम चावल से अक्सर साटते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो नेक्स्ट टिप मेरा देखिए ब्लाउज को लेकर है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग महिलाएं हुक वाला ब्लाउज पहनते हैं, बटन वाला ब्लाउज तो बूढ़ी माताएं पहनती है, तो हुक वाला ब्लाउज पहनते हैं। तो क्या होता है ना कि इसको जब हम धुलने के लिए डालते हैं वॉशिंग मशीन में या हाथों से भी धोते हैं तो दिक्कत हो जाती है। वॉशिंग मशीन में अगर डालिएगा हुक वाले ब्लाउज को धो धोने के लिए ऐसे ही, तो क्या होगा ना कि कोई कपड़ा में फंस कर और हमारा कपड़ा फटने का डर होता है, धुना जाता है हुक से, तो बहुत ही जैसा कि तो परेशानियों का सामना करना पड़ता है धोने में दोस्तों ये हुक वाले ब्लाउज को। तो इसके लिए आज हम फिर से useful tips लेकर आए हैं। देखिए इसको कोई झंझट नहीं करना है, सिर्फ हुक हुक वाले पार्ट को मोड़ देना है फोल्ड करके, और इसमें ना एक रबड़ बैंड लगा देना है, जो हम बालों में हम लोग यूज करते हैं वही रबड़ बैंड लगाकर। और इसको अब अगर हाथ से धोना है तो हाथ से भी धो सकते हैं, हाथ भी हाथ से भी धोएंगे ना तो इस तरीके से, जैसे कि हम लोग हाथ से इस तरीके से रगड़ के धोते हैं तो हमारे हाथ में भी कभी कताल क्या होता है ना कि हुक जो है चुभ जाते हैं, तो ये हाथ भी हमारा अच्छा से रहेगा, चुभेगा नहीं। और अक्सर तो हम लोग हाथ से ही कपड़ा धोते हैं, वॉशिंग मशीन के लिए बढ़िया है। तो चलिए दोस्तों ये वाला टिप्स पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप पे। तो नेक्स्ट टिप मेरा देखिए, ये झाड़ू लगाने को लेकर है। हमारे घर में जब कचरा वगैरह फैला देते हैं बच्चों, ये इस तरीके से कॉपी किताब फाड़ कर बहुत सारे लगा देते हैं। बच्चे का तो यही यही काम ही है। जब हम झाड़ू लगाते हैं तो क्या कर, होता है ना कि जब कचरा उठाने वाला जो ये छोटा सा हम ये सुपली ले लेते हैं तो इसमें कचरा उठाते हैं तो क्या होता है ना कि कचरा उठाइए और फिर इसको धो के और टांगिए, नहीं तो धूल मिट्टी सब लग जाते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। तो बार बार हमें धोना पड़ता है। तो बार बार धोने से बचने के लिए आज हम आप लोगों के साथ एक useful tips शेयर करने वाले हैं। तो बार बार धोना नहीं पड़ेगा। इसके लिए आप एक प्लास्टिक ले लीजिए। हमारे घरों में तो प्लास्टिक वगैरह रहते ही हैं। तो प्लास्टिक में सबसे पहले ये देखिए कचरा वाले को ये सुपली जो है इसको हम प्लास्टिक पहना देंगे। और प्लास्टिक पहनाने के बाद इसके बाद हम इसमें कचरा उठाएंगे। तो इससे हमारा क्या होगा फ़ायदा दोस्तों कि हमारा जो ना कि हमारा धूल मिट्टी कचरा वाले जो उठाने वाला जो सुपली है उसमें नहीं लगेंगे और हमारे उसे बार बार धोना नहीं पड़ेगा। और इस तरीके से आप कचरा को उठा लीजिए और डायरेक्ट चमकील जो है ना प्लास्टिक प्लास्टिक इस तरीके से निकाल दीजिए और कचरा भी अंदर चला जाएगा। तो हमारा दो काम हो जाएगा। अलग से हमें प्लास्टिक में कचरा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बार बार धोने से भी हम बचेंगे। तो इसी तरह के तरीके से आप लोगों को हम useful tips लाते रहेंगे दोस्तों। I hope मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए। तो देखिए इस तरीके से मेरा जो है ना बच्चे धोना नहीं पड़ेगा बार बार से ये सुपली। तो I hope कि दोस्तों ये वाला टिप्स पसंद आया हो। पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, एक लाइक करके हमें सपोर्ट कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप पर। तो नेक्स्ट टिप देखिए दोस्तों, हमारे जो किचन में खाना को लेकर है। क्या होता ना है कि हम लोग जब खाना बनाते हैं, खाना बनाकर छोड़ देते हैं, ऐसे ही ढक्कन नहीं लगाते हैं। और हमें क्या, हम लोग तो बड़े तो ढक्कन लगा देते हैं, अगर बच्चे अपने हाथों से खाना लेते हैं तो ढक्कन नहीं लगाते हैं, छोड़ देते हैं। और इन दिनों ना गर्मी का मौसम चल रहा है, तो गर्मी के मौसम में क्या होता ना कि chhipkali वगैरह chhipkali वगैरह मुंह मारने चले आएंगे। और ज़रूरी दीवारों पर देखिएगा chhipkali बहुत चल रहे हैं। तो क्या होता है ना कि खाना जब हम उघा ढक कर नहीं रखेंगे तो chhipkali वगैरह आकर और मुंह मार देंगे। और chhipkali में इतना जहरीला पदार्थ होता है दोस्तों कि क्या बताएं। अगर चाट भी लेंगे कहीं बर्तन ना तो उसको फिर से हमें मांजना पड़ता है, क्योंकि chhipkali में बहुत ही जहरीला पदार्थ पाया जाता है। तो इसीलिए इससे बचने के लिए हम अपने किचन में एक ट्रिक आजमाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक प्लेट में हम ले लिए हैं थोड़ा सा नींबू का रस और दो तीन ले लिए हैं लहसुन की कलियां जिसे हम छील लिए हैं और इसे हम नींबू के रस में इसे कद्दूकस कर ले रहे हैं। अगर आपके पास विनेगर है तो विनेगर ले सकते हैं, मेरे पास विनेगर नहीं था तो मेरे पास घर का नुस्खा है जो हमारे पास घर में अवेलेबल था वही आप लोगों को बता रहे हैं। तो इसमें हम लहसुन को कद्दूकस कर ले रहे हैं और कद्दूकस करके और इसमें और कुछ नहीं डालना है, सिर्फ नींबू और और एक चम्मच हम पानी मिलाएंगे यहाँ पे। तो एक चम्मच यहाँ पे पानी मिलाकर और यहाँ पे ले लेंगे हम एक सॉक्स। तो फटा पुराना हमारे घर में तो सॉक्स बचे रहते हैं तो रहते ही हैं। तो सॉक्स हम ले लिए हैं और सॉक्स को क्या करना है ना कि हाथों में पहन लेना है इस तरीके से। ये देखिए हम अपने हाथों में पहन ले रहे हैं और फिर चम्मच की मदद से जो ये ये हम पेस्ट बनाए हैं इसको अपने हाथों में सॉक्स के ऊपर लगाना है। और सॉक्स के ऊपर लगाकर और चलिए आप लोगों को किचन के साइड ले चलते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि ये ट्रिक अगर आप लोग आजमाइएगा, फॉलो कीजिएगा तो आपके दीवालों पे ना एक भी छिपकलियां वगैरह नहीं आएगी। तो यहाँ पे किचन साइड हम आ गए हैं। तो किचन साइड को क्या करना है कि इस तरीके से ना दीवालों पे ना इस तरीके से इसका जो है रस जो है पेस्ट जो हम बनाए हैं इसको इस तरीके से लगा देना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि हमारे किचन साइड वाले दीवार पे ना chhipkali वगैरह नहीं आते हैं, क्योंकि नींबू का रस और लहसुन जो बनाए हैं हम दोनों को मिलाकर दवाई, तो ये लहसुन का और नींबू का रस जो है ना उसके लिए हाइजीनिक होता है, तो इसलिए यहाँ दीवार पे नहीं टिक पाएंगे। तो I hope कि दोस्तों ये वाला टिप्स पसंद आया हो और आप लोग chhipkali को भगाने के लिए ये ट्रिक आजमाइए, फॉलो कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, एक लाइक करके हमें सपोर्ट कीजिए। तो मिलते रहेंगे दोस्तों इसी तरीके नए नए टिप्स और नए नए हैक के साथ।
लगती है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से दीवारों पे chhipkali चलने लगी।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।